गुड इवनिंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप लोग बिल्कुल अच्छे होंगे, बिल्कुल बिंदास होंगे। आज दोपहर में पाकिस्तान मीडिया ने अचानक ही एक गोली अपने अंदर घोट ली। यानी कहते हैं ना कि जब आप बीमार होते हो तो कई बार आप टैबलेट ले लेते हो, बिल्कुल वो एक नई नई टैबलेट लेकर के बैठ गए कि भाई HYBRID MODEL जो है वो तो ठीक है, हम मानते हैं कि HYBRID MODEL में आईपीएल होगा, लेकिन इंडिया वर्सेस पाकिस्तान का जो मैच है वो आपको नहीं देखने को मिलेगा और उससे bcci को बहुत नुकसान होगा। और आप लोग जो पैसे वाले बोर्ड बने हो, यानी कि जो bcci के पास में जो पैसा है वो सिर्फ पाकिस्तान से मैच खेल करके bcci रिच बोर्ड बना है, ये कहना है पाकिस्तान मीडिया का। खैर, इसके ऊपर में मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना दी है जो कि आप लोग जाकर के देख सकते हो, लेकिन मैं कुछ बड़ी इंफॉर्मेशन लेकर के आया हूं चैंपियंस ट्रॉफी को लेकर के। फाइनल डिसीजन जो है वो ऑलमोस्ट हो चुका है और क्या फाइनल फैसला है, पाकिस्तान जो है उस फैसले को कितना मानने को तैयार है और क्या एग्जैक्टली अपने डेट पर ही चैंपियंस ट्रॉफी की शुरुआत होगी या फिर शेड्यूलिंग में भी आगे पीछे होगा, इसी को लेकर के मैं बड़ी इंफॉर्मेशन लेकर के आया हूं। तो आप तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है, अगर आपने अब तक चैनल को Subscribe नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा sports talk channel को, क्योंकि लगातार हम लोग आपके लिए इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं, शेयर करते हैं और सबसे पहले लाने की कोशिश करते हैं। और अपने दोस्तों के साथ भी जरूर इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। कई बार पाकिस्तानी मीडिया को मुझे जवाब देना पड़ता है क्योंकि हद से ज्यादा जब बातें निकल जाए तो फिर अच्छा नहीं लगता, और मैं किसी इंडिविजुअल का नाम भी नहीं लेना चाहता हूं, मुझे मेरा ये बेसिक नेचर भी नहीं है, लेकिन जब मामला कंट्री पर आ जाए तो फिर मुझे ये करना पड़ता है, क्योंकि कई सारे ऐसे मैंने जर्नलिस्टों को देखा है पाकिस्तान में जिनको कि मैं मतलब मैं जर्नलिस्ट कहूं कि नहीं कहूं, मैं खुद ही कई बार शर्मिंदा हो जाता हूं। और जिस लैंग्वेज से वो बात करते हैं इंडियन मीडिया को लेकर के, मुझे लगता है कि उनको थोड़ा सा अपने जर्नलिज्म पर और आईने में जाकर के जरूर देखने की जरूरत है। तो भाई सबसे बड़ी इंफॉर्मेशन ये आ रही है कि चैंपियंस ट्रॉफी अपने शेड्यूल के हिसाब से ही होगा। एक और चीज, कई सारे पाकिस्तानी मीडिया हाउसेज ने sports talk के इस वीडियो को, इससे पहले वाले वीडियो के क्लिप को काट लिया था और कहा था कि भाई शेड्यूल कहाँ है, शेड्यूल कहाँ है। और आपको मैं बता दूं कि विद इन 48 आवर्स शेड्यूल की घोषणा icc करने जा रहा है और उस शेड्यूल में कोई बहुत ज्यादा बदलाव नहीं है। जहां तक बात है जो पाकिस्तानी मीडिया अब ये खबर चला रही है कि ठीक है हम HYBRID MODEL पर तो तैयार हैं, हमारे, अ, पीसीबी जो चेयरमैन है वो भी थोड़े से मतलब नरम पड़ चुके हैं, HYBRID MODEL पर हम काम करेंगे क्योंकि उनको भी पता है कि यही एकमात्र रास्ता है। और ये देखें तो क्रिकेट के लिहाज से सबसे सुटेबल चीज है। लेकिन मेरा ये कहना है कि यार इससे पहले इतना हाई तौबा मचाने की क्या जरूरत थी। अगर मैं बहुत नीचे लेवल पर आ जाऊं तो मैं भी कुछ ऐसे वर्ड्स यूज कर सकता हूं जो कि आपको चुभेगी पाकिस्तानी मीडिया वालों को।
जिस तरीके से आपने भारतीय मीडिया के लिए, कुछ लोगों के लिए आपने पर्सनल अटैक किया और इनफैक्ट पूरे इंडियन मीडिया को आपने टारगेट किया, अगर मैं आपसे एक सवाल कर लूं तो क्या आप जवाब दे पाओगे? मैं 10 सवाल कर सकता हूं इस समय पाकिस्तान मीडिया से और 10 झूठ इस समय मैं बैठे बैठे गिना सकता हूं जो रोज ये बोलते हैं और रोज ये पलटू पलट जाते हैं, रोज ये पलटते हैं अपने झूठ से। नंबर वन बात जो sports talk आपको बताने जा रहा है कि चैंपियंस ट्रॉफी अपने शेड्यूल के हिसाब से ही होगा। HYBRID MODEL पर पाकिस्तान यानी कि पीसीबी जो है वो अब मानने को तैयार है, उनके पास में कोई ऑप्शन है नहीं। जितना उन्होंने हाई तौबा मचाया, जितना उन्होंने डराने की कोशिश की कि हम HYBRID MODEL नहीं अपनाएंगे और भारत को ही आकर के खेलना पड़ेगा पाकिस्तान में, वो जो बॉम्ब इन्होंने बनाया वो फुस हो गया, एकदम फुस, है ना। कई बार आपने देखा होगा कि पटाखा फोड़ने के लिए जाते हैं, आवाज नहीं आती, तो वो इन्होंने सोचा कि बहुत बड़ा पटाखा है, इसकी गूंज बहुत दूर तक जाएगी, लेकिन कोई आवाज नहीं आई। सबको कॉन्फिडेंस में रखते हुए icc ने यह फैसला किया है। यह बड़ी खबर है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ bcci को icc ने इन्फॉर्म कर दिया या पीसीबी से उन्होंने बातचीत की है। ये जो पीसीबी वाले पहुंचे थे ना, Pakistan cricket board, England and Wales cricket board के पास में अपनी वो लेकर के कि भाई अपने केस को लेकर के कि आप हमें सपोर्ट कर दें और आप आकर के कह दीजिए कि नहीं पाकिस्तान में ही चैंपियंस ट्रॉफी होना चाहिए। दूसरी बात यह है कि मैंने वसीम अकरम से लेकर के एक आध और कमेंटेटर को सुना है, जब पाकिस्तान वर्सेस ऑस्ट्रेलिया का टी ट्वेंटी चल रहा था, वहां पर वसीम अकरम भी कई बार कह रहे थे कि पाकिस्तान में चैंपियंस ट्रॉफी है, इंडियन टीम को आना चाहिए और बहुत अच्छी तरीके से हम स्वागत करेंगे। ठीक है, उन्होंने अपनी बात रखी, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हर तरफ से ये माहौल बनाने की कोशिश की गई। लेकिन किसी ने क्या इंडियन टीम मैनेजमेंट से पूछने की कोशिश की कि क्यों मैनेजमेंट नहीं आना चाहती है? सिर्फ इस समय भी पाकिस्तानी मीडिया यही कह रहा है कि भाई सब टीम आ रही है, आप क्यों नहीं आ रहे हो? तो यह रीजन नहीं है ना कि सब टीम आ रही है, आप क्यों नहीं आ रहे हो। आप मुझे बता दो, एक से बढ़कर के एक घटना में अगर बता दूं जहां पर कि पर्सनली किसी कंट्री के ऊपर में ही बुरी तरीके से साजिश रची गई है। ऐसा तो है नहीं कि आप पूरी दुनिया के खिलाफ में साजिश रच देते हैं, लेकिन एक कंट्री को आप टारगेट जरूर कर देते हैं और पाकिस्तान हमेशा ही टारगेट पर रखता है। इससे ज्यादा मैं क्या ही कहूं आप लोगों को, आपको बहुत अच्छी तरीके से पता है सिक्योरिटी का भाई मामला जो है वो सीरियस मामला है, हम अपने खिलाड़ी को तो भेजेंगे नहीं। दूसरी बात यह है भाई साहब कि ये जो पाकिस्तानी मीडिया में आपको खबर सुनने को मिली है कि भारत बनाम पाकिस्तान का जो चैंपियंस ट्रॉफी में मैच है वो नहीं होगा, एक बार फिर से sports talk पूरी जिम्मेदारी के साथ में कह रहा है कि भारत बनाम पाकिस्तान का मैच आपको दुबई में बिल्कुल होते हुए दिखेगा। पाकिस्तान के कप्तान उस समय भारतीय कप्तान रोहित शर्मा के साथ में टॉस करते हुए नजर आएंगे और भारतीय टीम के साथ में मैच खेलते हुए नजर आएंगे। यह भी बात आप लोग किसी कोने में जाकर के लिख लीजिएगा। एक और चीज है जो कि बहुत जल्दी क्लियर होने वाला और पीसीबी को इस पर फटकार लगने जा रही है, और ये पाकिस्तानी मीडिया ही अपनी पीसीबी की बेइज्जती करवा रहा है, कोई और नहीं। ये बकरी जैसे लोग और इनके जो एक आध और हैं, मैं नाम से नहीं जानता हूं, लेकिन आ, पता नहीं एक दो और हैं जो कि बहुत ज्यादा इंडिया के खिलाफ में इस तरीके की बातें कर रहे थे। मैं कह रहा हूं कि ये कहते हैं कि भाई हम आपके घर पर आकर के खेले, आप क्यों नहीं खेलोगे। देखो मेरे दोस्त, पहली बात तो मैं आपको बता दूं कि ये कोई फॉर्मूला नहीं होता है कि हम आपके घर पर आकर के खेले तो आपको भी हमारे घर पर आकर के खेलना ही पड़ेगा। आप उस समय icc से कह देते, अगर icc को लगता है कि आपका केस मजबूत है तो आपके लिए हम HYBRID MODEL कर देते, और अगर bcci को लगता है कि नहीं करने की जरूरत नहीं है तो आप नहीं आते, वो आपका केस है। लेकिन ये मत कहो कि हम आपके घर पर आए तो आप क्यों नहीं आए, और आपका केस आएगा जब 2025 में अभी एशिया कप है, आप आकर के कह देना एशियन क्रिकेट काउंसिल को कि हम नहीं जाएंगे हिंदुस्तान में खेलने के लिए। आप आकर के कह देना 2026 में कि हम टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप नहीं जाएंगे खेलने के लिए हिंदुस्तान में। जब वक्त आएगा तो आप कह देना, लेकिन यह मत कहो कि हिंदुस्तान जो है वो हम गए हिंदुस्तान में तो आपको भी आना पड़ेगा, ऐसा नहीं चलेगा। icc ने बिल्कुल क्लियर कट ये बात कह दी है, तमाम नौटंकी करने वाले पाकिस्तान मीडिया को इस पर आकर के अब जवाब देना चाहिए। जितने भी नौटंकीबाज हैं पूरे दिन भर ये इंडियन मीडिया को लेकर के, अच्छा आप लोगों को भी अब सच समझ जाना चाहिए, ये वही लोग हैं जो व्यूज के लिए इंडिया के मैचेस में होए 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 एशिया की जीत हो गई, एशिया की जीत हो गई, एशिया की जीत हो गई, याद होगा आप लोग। लेकिन जब वही हिंदुस्तान की टीम कहती है कि हम पाकिस्तान में नहीं आएंगे खेलने के लिए, तो ये ट्रोलिंग पर उतर जाते हैं। याद रखिएगा इनके सबके चेहरे को, ये वही लोग हैं जो समझ जाइए कि व्यूज के लिए कैसे कैसे ये हरकत करते हैं और कितने ये इंडियन क्रिकेट टीम से प्यार करते हैं, वो पिछले 10-12 दिनों में मेरे ख्याल से आप लोगों ने भी देख लिया होगा। तो ये गारंटेड है, HYBRID MODEL में ही चैंपियंस ट्रॉफी होगा। और एक बात और है कि अगर गलती से इस बार पाकिस्तान ने कहीं से भी यू टर्न लिया तो चैंपियंस ट्रॉफी फिर हिंदुस्तान में खेला जाएगा और हिंदुस्तान तमाम टीमों का वेलकम करने के लिए तैयार है, यह बात भी तय है। लेकिन मोस्ट लाइकली HYBRID MODEL में ही चैंपियंस ट्रॉफी होगा और विद इन 2 से 3 दिन, इनफैक्ट 3 दिन में मैं नहीं कहूंगा, मोस्ट लाइकली इसी हफ्ते आपको शेड्यूल का भी अनाउंसमेंट होते हुए नजर आ जाएगा, जो कि आपकी icc करने जा रही है। बाकी चैनल को Subscribe कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और लगातार बने रहें sports talk के साथ में।